ओके सो गाइस आपको भी पता है कि आ चुका है विंटर सीजन यानी ठंडियों का मौसम। एंड ठंडियों के मौसम में जो हमारे लिए सबसे यूजफुल चीज़ रहता है वो रहता है room heater. सो गाइस आज की वीडियो में हमारे पास एक ऐसा ही room heater है, आप लोग देख सकते हैं, जो कि है 400 वॉट का। एंड गाइस काफ़ी कमाल का room heater है। मैंने इसे दो दिन यूज़ किया, मुझे अच्छा लगा, तो मुझे लगा कि एक वीडियो इसके ऊपर देना चाहिए आप लोगों को। काफ़ी अच्छा है और काफ़ी बजट में ये room heater आपको मिल जाएगा। अगर आप एक अच्छा सा room heater लेना चाह रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा देखना, हो सकता है आप ये वीडियो देखने के बाद कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत न पड़े। तो गाइस चलिए आज की वीडियो में करूंगा इसी room heater की अनबॉक्सिंग एंड मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये room heater कैसा है, आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, क्या कुछ खास फीचर देखने को मिलते हैं इस room heater में। तो चलिए गाइस इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। ओके सो गाइज ये रहा heater का बॉक्स। ये heater है 400 वॉट का, आप लोग देख सकते हैं। एंड इसी के साथ जो इस heater का नाम है वो है हैंडी heater. बॉक्स देखने में काफ़ी सिंपल सा है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे कुछ फीचर्स मेंशन किए गए हैं, मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा कि इस heater के अंदर क्या-क्या फीचर है। तो चलिए फटाफट से इसे पहले अनबॉक्स करते हैं। तो यहाँ से कुछ इस तरह से ये ओपन हो जाएगा। बॉक्स ओपन करते ही गाइज अंदर हमें एक यूजर मैन्युअल देखने को मिल जाएगा कि किस तरह से हम इस heater को यूज़ कर सकते हैं। तो इस यूज़र मैनुअल को रखते हैं साइड में। बात करें अपने बॉक्स के अंदर क्या-क्या देखने को मिलता है, तो यहाँ पे हमें अपना heater देखने को मिल जाता है एंड साथ में हमें बॉक्स के अंदर कुछ देखने को नहीं मिलता। बात करें heater के बारे में तो यहाँ से मैं इसे बाहर की तरफ निकाल लेता हूँ। सो गाइज आप लोग देख सकते हैं काफ़ी कमाल का heater है, जो कंपनी की तरफ से इस heater के अंदर डिज़ाइन हमें देखने को मिलता है। काफ़ी अच्छा डिज़ाइन किया गया है कंपनी की तरफ से। एंड गाइज यहीं पे बात करें इस heater के फीचर्स के बारे में तो ये heater 400 what का है। एंड नीचे की तरफ गाइज हमें यहाँ पे एक फ़ैन देखने को मिल जाता है। ये अंदर के साइड आप लोगों को ध्यान से दिख नहीं रहा होगा। यहाँ पे हमें एक फ़ैन देखने को मिल जाता है जो कि बाहर की हवा को खींचेगा। एंड गाइज यहाँ से हमें गर्म हवा प्रोवाइड करेगा। एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं गाइज जो ये वाला पार्ट है ये पूरा स्टील का पार्ट है, मतलब प्लास्टिक नहीं दिया गया है क्योंकि ये हीट होगा तो गाइज अगर यहाँ पे प्लास्टिक दिया रहता तो ये पूरी तरह से पिघल जाता। यहाँ पे स्टील का पार्ट दिया गया है एंड अंदर स्प्रिंग लगे हुए हैं जो कि हीट होता है। ऊपर की तरफ गाइज हमें प्लस माइनस का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है जिसकी मदद से हम इस heater के टेम्परेचर को कंट्रोल कर पाएंगे। माइनस करना है तो माइनस कर पाएंगे एंड प्लस करना है तो प्लस कर पाएंगे। और बात करें इस heater के टेम्परेचर के बारे में तो इस heater का जो टेम्परेचर है वो है 15 अंश सेल्सियस से लेकर 32 अंश सेल्सियस तक। आप इस टेम्परेचर को बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं यहाँ पे जो बटन दिए हैं इसकी मदद से। इसी के साथ गाइज इस heater के अंदर हमें एक टाइमर का ऑप्शन देखने को मिलता है। अब मान लीजिए आप रात के समय इस heater को यूज़ करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि ये heater तीन घंटा चलने के बाद ऑटोमेटिक अपने आप बंद हो जाए, तो यहाँ पे आप बड़े आसानी से टाइमर को भी सेट कर सकते हैं। यहाँ पे हम 12 घंटे तक का टाइमर सेट कर सकते हैं, मतलब एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, ऐसे कर करके हम बारह घंटे तक का टाइमर चेंज कर सकते हैं। एंड इसी के साथ गाइज यहाँ पे हमें एक एलईडी स्क्रीन देखने को मिल जाएगा जहाँ पे हमें शो होगा कि इस जो heater का टेम्परेचर कितना है, कितने स्पीड में ये चल रहा है, लो चल रहा है, फास्ट चल रहा है, हाई चल रहा है। यहाँ पे हमें इस एलईडी स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा।
इसी के साथ गाइस बैक साइड में हमें एक प्लग देखने को मिल जाता है, जो कि हम किसी इलेक्ट्रिक बोर्ड में बड़े आसानी से लगाकर इस heater को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हमें पावर ऑफ या ऑन का एक बटन देखने को मिल जाता है। ओके सो गाइस अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि ये heater आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। गाइस इस heater को दो दिन यूज़ करने के बाद ही मैंने ये वीडियो बनाया है। गाइस जो इस heater का प्राइस है वो है छः सौ रुपये। छः सौ रुपये के हिसाब से काफ़ी अच्छा फीचर इस heater के अंदर हमें देखने को मिल जा रहा है। पहली बात यह 400 वॉट का है एंड यहाँ पे हमें टाइमर का भी ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इसे अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं, टेम्परेचर को भी कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे हमें एलईडी स्क्रीन भी देखने को मिल रहा है, तो काफ़ी अच्छा ये फीचर दिया गया है छः सौ रुपये के हिसाब से। मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा। अगर आप खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं। और एक बात और, ये काफ़ी अच्छा रूम को हीट करता है, यानी काफ़ी अच्छा रूम को गर्म कर देगा। मैंने यूज़ किया है, इसके बाद ही वीडियो बना रहा हूँ। तो अगर आप इसे खरीदना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप खरीद सकते हो बड़े आसानी से वहाँ पे। उम्मीद करता हूँ आपको छोटी सी वीडियो पसंद आई। पसंद आई तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं आप लोगों से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।